नमस्कार पंजाब टाइम्स में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ भाव नत्रपाथी रुख करेंगे प्रिदेश के तमाम बड़ी खबरों के ओर खबर जाल अंधर से हैं जहां बीजपी के वरिश्ट नेता शोईत मलिक ने प्रेस कॉंफरेंस की इस दोरान उन्होंने पार्टी की सदसिता अभियान को लेकर जानकारी साजागी इसके साथ ही उन्होंने सुखपाल सिंख हैरा का कंगना रनौत और नसे के खिलाफ बयान लेको लेकर भी बातचीत की नेक्शन कॉंफर्ट लेए शरुबवार जीनी पार्टी लेए खिबूतोर जीनी पार्टी लेए बिलीपी लेए सारियां ही पार्टीयां प्रिवार्वासे जाए जादे उप्रदान मंत्री मने 2014 इंटे पार्टी नो उन्होंना अजिसरा और तुछी देखे हैं कि हमिद भ पर नेक्शन कुछ लेए बिलीपी लेए शरुबवार जीनी पार्टी लेए खिबूतोर जीनी पार्टी का सदस्ता अभियान चला रही है पटियाला में भी सभियान के शुर्वात की गई जिसमें भारती जिनता पार्टी के महास्चीव अनल सरीन मुक्यासिती के तौर पर पहुँचे इस दौरान उनके साथ महिला मोर्चा पंजाब की अध्याक्ष इंदर कौर भी मौजूद रही पत्रकारों से बात करते हुए अनल सरीन ने कहा कि अभियान हर छे साल में चलाया जाता है जिसकी शुरुवाती सदस्यता सबसे पहले पियम मोदी ने ली थी और अब ये अभियान हर राज्य के हर शहर हर गाव में चलाया जा रहा है बीजपी का सदस्यता अभियान शुरू हो गया है देश के सभी राज्यों में बीजपी का सदस्यता अभियान चलाया जा रहा है जिसमें महासचीव अनल सरीन ने शिर्कत की पतियाला में बीजबपी का सदसिता भियान चलाया गया जिसमें महिला मोर्चा की अध्यक्ष भी मौदूद रही तो वहां महासचीव अनल सरीन ने भी कारकरम में शिर्कत की जिवें तुसी सारे जान दे हो कि पूरे देश पार वेचे भारते जंता पार्टी दी मेंबर्शिप मुहिम चल रही है साड़ी हाट छे साल बाद मुडली मेंबर्शिप द्वारा हुंदी है उसे सिल्से देवेचे परसों दोत्रीक नो जेपी नड़ा जीने प्रदार मंति जीन सबतों पहला मेंबर्श बनाया सीगा उदेबाद काल साड़ी प्रदेश तर दे उत्ते ऐसा दा काट होया सीगा जीते प्रदेश दे सारे परमुक मेंबर्श पार्टीनल बने संद पार्टीनल जोडे संद मुड़वार ऐसे से सेल्से देवेचे आज सडे संगठन दे मताबक 35 जीले ने 35 जिगा दे उत्ते आज एसे टाइम दे उत्ते प्रोग्रम हो रेने जिवे से पट्यालिज किता है गा नेता का नाम नकली शराफ फैक्ट्री से भी जोड़ा जा रहा है और आए से अधिक आए की जाज भी एडी कर रही है वतादी की राजदीव सिंग नेता गुरकीरत कोटली के बेहत करीबी हैं वताय जा रहा है कि श्रमिक परिवहन टेंडर गोटाले में आरोपी वाहनों पर परजी नंबर प्लेट लगा कर अनाजमंडियों में माल पहुचाते थे इसके साथ ही आरोपियों ने टेंडर लेने से पहले विभाग में गलत वाहन नंबर भी लिखवाए थे जाँच में बता चला कि जो नंबर लिखे गए थे वो स्कूटर बाइक आदी दो पहिया वाह पतन निदेशालाय के टीम ने चापे मारी की है आए से अधिक संपत्ति का मामला बताया जा रहा है जिसको लेकर एडी के टीम कॉंग्रस नेता के घर पहुंची और चापे मारी की कारवाई जारी किसान यूनियन के राजिस अचीव राजिन्दर सिंग, दीब सिंगवाला और युवा भारत सभा के निता नैनी हाल सिंग को गिरपतार वारेंट जारी किया है बताया जा रहा है कि S.D.M. फरीद कोट कोट ने 4 सितंबर को पेशोने के वारेंट जारी किया है वहीं राजंदर सिंग, दीप सिंग वाला और नौनी हाल सिंग ने पेशोने से इंकार कर दिया है अब तक उन्हें नहीं नहीं बताया जा रहा, इसके साथ ही उन्हें जाएगए कि आज तक कोई समन्य गिरफ़्तारी वारेंट नहीं मिला है वह भी किसी अन्यनामित विक्ती के हाथ में अज शानू जड़ा पता लगा के फ्रीद कोड दे मजिस्ट्रेट ने सड़ेडे गृफतारी दे वरंटा जारी किते हैं ते नाली नौय पार सवा दे आगू जड़ा नौने अल सिंग दीप सिंग वाणा उने गृफतारी वरंटे जड़े जारी किते हैं और कमाल दीगा ले या के जड़े एसडियम फ्रीद कोड ने साथे गृफतारी वरंट जारी किते हैं ओ नौने आल सिंग दे कोड़े आये आते उन्हों कैद ता गया के तू रिजिंदर सिंग हो रनोंवे दस देना एसडियम फ्रीद कोड ने नियाइक पर किरिया दिया बिलकुल तजिना डाउं दिया इन्ना भी जरूरी नहीं समझा के जिस बंदे दे तूसी गृफतारी वरंट कड रहे हो उन्हों कटों कट इन्ना ता दस्या जावे अमने सर ग्रामीर शेत्र के अंतरगत ब्यास नदी में चार यूवकों के बहने की दुरभाग ये पूर्ण खबर सामने आई है मौके से मिली जानकारी के मताबिक ब्यास नदी में मूर्ती विसर्जित करने के लिए जालंदर से करीब 50 लोग आये थे इसे बीच अब उक्त लोग मूर्ती विसर्जन कर रहे थे करीब तीन यूवक उनसे थोड़ा आगे निकल गए नदी में नहाने के दौरान जब तीन यूवक बहने लगे तो उन्हें बचाने के लिए दूसरा यूवक आगे बढ़ा लेकिन पानी के तेज बहाओ में वो भी बहे गया लापता यूवक अंकित के पिता प्रवेश ने बताया कि वे मूर्ती को सजाने के लिए जाल अंदर से ब्यास नदी पर आये थे लेकिन इसे बीच यह हादसा हो गया और वो कुछ दूर आगे बढ़ गए और उन्हें इस बारे में पता ही नहीं चला तो वहीं पुलिस टीम के साथ साथ मौके पर ब्यास नदी से गोता कोर भी पहुँचे लेकिन उक्त यूवक का कुछ पता नहीं चल सका है खबर जाल अंधर से हैं जहां ब्यास नदी में डूढने के चलते चार यूवक लापता हैं जिनकी तलास जारी है आपको बता दे कि मूर्ती विसर्जन के लिए सब एक साथ गए थे तो वहीं नहाने के दौरान यूवक पानी के तेज बहाओ में बहुए कि अजना कुछ आमीट सब्सक्राइब दिगाले जिसान सूचना परापत होई संकते ते रवायत परातन तरीकी तेन हार साल जी तरहां को मूर्ती तरजन का नवास से आए ते मूर्ती तरजन करके ते वे चोजड़े सी के नौजवान सी के उध्रयाच वड़के ओ थोड़ा अगेनू आणी थे थोड़ा वा ओ फिर मूर्ले पास एके जाएके डूगे पानी चले के उत्यों दूपके उत्यों सूचना मली जुटने परावार ने संदसे फिरसी ते आके इले साटे ते लोकल साटे को अपने गोता कोड़े चार पांच जिते साटे डेली ही रेंदे ने प्राइवेट तावरते उन्हें दी मद्द दना असी प्रवारों लाले के लबन दी कोशिश की थी पर वो लबीनी बॉडिस थाले जा चुक अगर आगा कीरतपुर साहिब में हुई भारी बारिश के बाद भटोली और जियूवाल मौले की आम गलियों में भारी मात्रा में बारिश का पानी भर गया जिसके कारण गली में खड़ी दो कारे साइफन में फस गई और इसके अलावा बताय जा रहा है कि एक मोटर साइकल भी बह गई भारी बारिश के चलते जहां एक तरफ लोगों को गर्मी सराहात मिली है तो वहीं दूसरी तरफ जगा जगा पानी भरने के चलते लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा ہے नदी का जलस्तर बढ़ने के कारण दो कार नदी में बह गई तो वहीं एक बाइक भी बह गई तस्वीरे कीरतपुर से हैं जहां बारिश का कहर देखने को मिल रहा है लगातार हो रही बारिश के चलते नदियों और नालों का जलस्तर बढ़ गया है जिसके कारण पानी रिहाईशी इलाकों में घुस रहा है पानी भरने के चलते लोगों को आने जाने में भी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है यातायात व्यवस्था प्रभावित हो गई है, कई मार्ग अवरुद हो गए है आलम ये है कि कई वाहन भी इस तेज बहाव में बह गए दोकार और एक बाइक के बहने की संभावना जटाई जा रही है भारी बारिश की चलते लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है तस्वीरे कीरतपुर से हैं जहां पूरा शेतर जल्मग में नजर आ रहा है आलम ये है कि कई वाहन भी तेज बहाव की जद में आ गए तो वहीं स्थानिये लोगों को या आने जाने में भी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है जल्भराव के कारण या तयात विवस्ता प्रभावित हुई है कई मार्ग अवरुद हो गए है आलम ये देखो एक वे शाटेश प्रभाव करना ये जवादा साजा रहता है लोग का यह से आद जाद गया फोले तो प्रकार है से अलिले बिच एक फोदा मदर्साथ पर बेन कार चंकरते सारे बिढ़ाना यादा करके मुझे तो दो गटियां हड़ियां हो और अशान हो गया मोटर सैकल इदेना लग को जाली माली में इसान भी हो सब्सक्राइब करते हैं तो परफंद करके एक पानी नुवे से बार सही पांच जांके तो तरीक के नाल किदा हल लिए अधिया प्लाइज में देख रहे है करमगर में यूफती का दिल का दौरा पढ़ने से उसकी मौत हो गई मौताग गुर्मीत कोर के नाना परमजीत सिंग और सुधागर सिंग बुटर ने बताया कि यूफती कनाड़ा में रहती थी इसके साथ ही परिजनों ने सरकार से अपील की है कि जल से जल यूफती का शौब भारत लाये जाए कि अधर शौब सिंग यूफती का शौब यूफती कि अधर मॉफती बहुती फ्रीवाणियू का दमाड़ी जाल दी तो जाल दी आजे ना कोड़े देखा कि आगा अधा कर दाती है नहीं है कि अधर के डिदा नहीं जो पिदा नहीं जो फिरी पेसे लागे पेजिए हैं सोके ओगे B.S.F. और पंजाब पुलिस ने तरंतारन के गाउं डल में एक संयूक अभियान चलाया जुसके परिणाम स्वरूप एक ड्रग तसकर को पकड़ा गया पूश्टाश करने पर संदिग ने महतवपूर्ण जानकारी का खुलासा किया है पकड़े गए तसकर के खुलासे पर निर्देश्ट शेतर में एक संयूक तलाशी अभियान चलाया गया जहां तलाशी दल ने 678 ग्राम वजन के हिरोईन का एक पैकेट बरामत किया है नश्य के खिलाफ पुलिस लगतार अभियान चला रही है इसी करम में बियस एफ और पुलिस की सायूक टीम को तरन तारन में बड़ी सफलता हाथ लगी है जहां पुलिस ने हेरोईन बरामत की है इसके साथी पुलिस ने नश्य तसकर को भी विरफतार किया है प्रदेश में लगतार बढ़ रहे नश्य को लेकर पुलिस अब सजग नजार आ रही है पुलिस की ओर से लगतार नश्य की रोक थाम के लिए तरह तरह की अभियान चलाया जा रहे है इसी करम में पुलिस और बियस एफ की सायूक टीम को बड़ी सफलता हाथ लगी है तरंदारन में पुलिस अक्षिन मोर में नज़र आ रही है नशा तसकरो पर शिकंजा कसने के लिए पुलिस तरह तरह की अभियान चला रही है अमरित सर में व्यास नदी में चार यूवक डूब गए जानकारी के मताबिक व्यास नदी में मूर्ती विसर्जित करने के लिए जालंधर से करीब 50 लोग आये थे इसे बीच अब उक्त लोग मूर्ती विसर्जन कर रहे थे तीन उनसे थोड़ा आगे निकल गए नदी में नहाने के दोरान जब तीन यूवक बहने लगे तो उन्हें बचाने के लिए दूसरा यूवक आगे बढ़ा लेकिन पानी के तेज बहाओ में वो भी बह गया थानप्रभारी ब्यास सरपाल सिंग ने बताया कि उन्हें चार यूवकों के चिलाने के सूचना मिली थी जिस पर तुरंत कारवाई करते हुव ब्यास नदी के किनारे तैनाद गोथा खोरों के अलावा आने गोथा खोर टीमों को मौके पर बुला कर रवाना कर दिया गया अधिया थोड़ा वह फिर मोर ले पास एके जाएकर दूगे पानी चले कर ते उत्यों दूब गे उन्हें पर समसूचना मेली जितना परवार ने तरह से रसी आए आके यह साथे लोकल साथे को अपने गोथा खोर टेज़े चार पांच यह साथे डेली ही रेंदे ने प्राइवेट ता और थे उन्हें दी मदद दना असी प्रवारों लाड़ा के लबन दी कोशिश की ती पर वो लबीनी बॉडिस थाले जाते मटाला की निकट एतिहासिक कसपे धनपुर में अपने पती के साथ मा वैशनो देवी के दर्शन के लिए गई नव विवाहिता की वैशनो देवी में पाहार खिस्तकने से मौत हो गई मामले की सूचना परिजनों को दी गई है परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है खबर बटाला से है जहां परिवार में शोक की लेहर देखने को मिली है दरसल नव विवाहिता अपने पती के साथ मा वैशनो देवी के दर्शन करने पहुंची थी जहां पाहार की सरकने के चलते महिला की मौत हो गई जुसके बाद मामले की सुचना परिजनों को दी गई तो वहीं महिला की मौत की खबर सुनकर परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है कि अभी है आफ यह इन यहां फिर नहीं वहार वहां वैशने विए ही करो हो गयी माताद अधर्शन करने जह आदिक वारी तो थोड़ा का तहां गेने पत्थर लाइंट श्लाइडिंग होई यह अधा दिर्या आडीया पद्थर देख जा पाली जेकित की अपना श्वापव रजीर मेरे शोटो ब्लाद करिया का Remember मपगविषर नान करिका यह लोगान又 लिवारी अब परनाशे है। मारे मेरे चाचाजी नहां। ्अर भूलत से दोट राध झाल अमना विए पूरा न्युट करता करता। होत्त एड इतनाक मेरे छोटे भ्रूजर नंगत स्टम Cakeste the experience of the किरतपुर साहब में हुई भारी बारिश के बाद भटोली और जीवाल महले की आम गलियों में भारी मात्रा में बारिश का पानी भर गया जिसके कारण गली में खड़ी दो कारे साइफन में फस गई और इसके अलावा बताया जा रहा है कि एक मोटर साइकल भी बह गई है करके पानी करके पानी नुब से बार से पांच जांके तो तरीके नाल इस देख रहे हैं फिरोसपुर में चोरों ने एक दुकान में चोरी की वाददात को अंजाम दिया है चोर लगभग दो लाग कैश लैप टॉफ और दुकान से समान लेकर फरार हो गए दुकानदार और पूर्श पारशद ने बताया कि चोर डियार वी अपने साथ ले गए सिसी टीवी में एक कार नजर आ रही है दुकानदार ने इंसाफ की गुहार लगाई है खबर फिरोसपूर से है जहां चोरों के होसले बुलन नजर आ रहे हैं चोरों ने एक दुकान को निशाना बनाया आपको बता दे कि चोर कैश और लैप टॉफ के साथ अन्य कीमती समान लेकर भी फरार हो गए तो वहीं दुकानदार ने पुलिस प्रिशासन से गुहार लगाई है कि जल से जल कारवाई की जाए और आरोपियों को गिरफतार किया जाए शेत्र में लगातार बढ़ रही घटनाओं को लेकर अब पुलिस प्रिशासन भी सतर्क नजर आ रहा है करें कि त्वी तक्रिममें मैं चनी मंदर पाठका रहा थी कि मैंनू के सजन रहे जाए आनके दस्ते आभी पूर रिजाचाटर टुटा प्याए तो मैं उस से टैमी चनी मंदर उठके ते देख्या दुरूर देख्या थे चैटर रहना ना तुटा प्याथी खेंड, डवादा भी इना दे चला गया है। एक पुलस उनु दॉस्टेसे करें तो श्वह जोद फोलेपे ने शिशा ठुटा पया तो तुसी आऊ तदे चोरी होगी पिल्हाल के लिए बस इतना ही जल्द हाजिर होंगे नई अपडेट्स के साथ नमस्कार